हमने list में लास्ट लेक्चर देखा था जिसमें हमने list कैसे इंसर्ट करते हैं element को वो देखा था। आज हम list का पाइथन में लेक्चर 15 देख रहे हैं, list का पार्ट टू। list को मैंने थ्री पार्ट में लिया है तो ये पार्ट टू है उसका। तो फर्स्ट पार्ट में बेसिक list हम देख चुके हैं। और लास्ट पार्ट में हमने एक मेथड देखा था इंसर्ट, जिसके थ्रू हम list में इंसर्ट कैसे कराते हैं वो हम देख चुके हैं ऑलरेडी। और मैंने list में अपेंड और इंसर्ट मेथड में डिफरेंस भी बताया था, ठीक है। तो आज हमें इंसर्ट मेथड को आगे कंटिन्यू करना है। तो आप देख सकते हो इस प्रोग्राम को मैं दोबारा बता देती हूँ। हमने लाइक एक एम्प्टी list ली, अब हमें इंसर्ट करना है तो इस तरीके से इंसर्ट करेंगे। इंसर्ट में हमें पोजीशन देनी होती है, जैसे ज़ीरो पे हमने लिखा टेन, इंसर्ट करना है हमें ए डॉट इंसर्ट वन पे ट्वेंटी। तो अगर हम प्रिंट कराएं ए तो हम इस तरीके से करा सकते हैं टेन ट्वेंटी। उसके बाद मैंने लास्ट में बताया भी था इंसर्ट और अपेंड में क्या डिफरेंस है, मेनली डिफरेंस बता देती हूँ। इंसर्ट में हमें दो पैरामीटर देने होते हैं जिसमें पहली वैल्यू इंडेक्सिंग है और दूसरी उसकी वैल्यू है, जबकि अपेंड में सिर्फ वैल्यू देनी होती है। अब अगर हम आगे क्वेश्चंस की बात करें कि हम किस तरीके से इसमें क्वेश्चंस कर सकते हैं, तो आप देखो क्या फ़ायदा होता है इंसर्ट मेथड का, वो मैं आपको समझाती हूँ अभी। सबसे पहले हमने एक list ली, एम्प्टी list, ठीक है, इंसर्ट किया कुछ वैल्यूज़ को, लाइक ज़ीरो पोजीशन पे मैंने किया थर्टी इंसर्ट किया, फिर, फिर इंसर्ट किया वन पोजीशन पे फिफ्टी, अगेन मैंने इंसर्ट किया सेकंड पोजीशन, सेकंड पोजीशन पे सेवेंटी। तो अगर अब मैं list प्रिंट कराऊं तो आप देख सकते हो आराम से हम list प्रिंट कर रहे हैं थर्टी फिफ्टी सेवेंटी। अब मैं इंसर्ट करना चाहूँ हंड्रेड या कोई भी नंबर सेकंड पोजीशन पे, तो कैसे करूँगी, A dot insert, second position का मतलब है वन, तो वन पे क्या करना चाहती हूँ मैं, हंड्रेड इंसर्ट करना, फिर प्रिंट कराऊंगी। जब ऐसा करेंगे तो हंड्रेड तो सेकंड पोजीशन पे इंसर्ट हो जाएगा, बाकी शिफ्ट हो जाएंगे। आप देख सकते हो पहली list में थर्टी फिफ्टी सेवेंटी है, फिर हंड्रेड को हमने सेकंड पोजीशन पे दिया है तो सेकंड पोजीशन वाली वैल्यू आगे की तरफ मूव हो जाएगी, फॉरवर्ड हो जाएगी। तो बस ये बात आपको याद रखनी है। तो इस तरीके से हम इंसर्ट में वैल्यूज़ को कर सकते हैं कि कैसे आप, ये बेनिफिट है इंडेक्सिंग का, हम चाहें तो उस पोजीशन से वैल्यूज़ को हटा सकते हैं। अब मैं आपको एक क्वेश्चन करते हैं जिसमें कि हम नेगेटिव इंडेक्स वैल्यू को यूज़ करेंगे, ठीक है। नेगेटिव इंडेक्स कैसे, जैसे पॉजिटिवली है, सपोज मैं इसको डिलीट कर देती हूँ, ठीक है। आपको दिख रहा है ज़ीरो पे हमने एक, अब एफ फाइव करें तो देख सकते हो ज़ीरो पे थर्टी फिफ्टी किस पे, वन पे, और सेवेंटी किस पे, टू पे।
अब मैं ये चाहती हूँ कि नेगेटिव में वैल्यू, नेगेटिव इंडेक्स दें तो वैल्यू कैसे इंसर्ट होगी। अब मान लो ए डॉट इंसर्ट करना है मुझे, मैंने नेगेटिव इंडेक्स दी माइनस वन और यहाँ पे इंसर्ट किया सपोज नाइन्टी, तो अब मैं कैसे इंसर्ट कराऊंगी? तो मैं आपको बता दूं जो लास्ट वाली पोजीशन होगी वो माइनस वन होगी। अभी हमने प्रिंट ही नहीं किया तो हमें पता ही नहीं चलेगा। प्रिंट ए, ठीक है। अब देख सकते हो आप सबसे लास्ट वाली जो पोजीशन है उसमें ज़ीरो मानेगा वो, राइट देखो लेफ्ट साइड से भी वो ज़ीरो चलेगा और राइट साइड से भी, बट राइट साइड में क्या क्या होगा, ज़ीरो से एक इधर कितना आ जाएगा, माइनस वन, मतलब एक पोजीशन कम आएगा। अगर हमें फर्स्ट लास्ट पोजीशन पे इंसर्ट करना है सेकंड लास्ट पे तो माइनस वन देना पड़ेगा, थर्ड लास्ट पे करना है तो माइनस टू देना पड़ेगा। जैसे हमने किया ए डॉट इंसर्ट, अब आप देख सकते हो राइट साइड ही माइनस से स्टार्ट होती है, आप समझ गए होंगे। टू, अब मैंने दिया नाइन्टी की जगह हंड्रेड, तो ये कौन सी पोजीशन है, थर्ड लास्ट, ठीक है। यहाँ से सेकंड लास्ट पोजीशन से स्टार्ट होगा। अभी हमने list प्रिंट नहीं कराई अगेन, तो प्रिंट ए थर्टी फिफ्टी हंड्रेड नाइन्टी सेवेंटी। तो सबसे पहले आप देख सकते हो थर्टी, फिर फिफ्टी और फिर सेवेंटी, ये तो बात समझ में आ गई। अब मैंने आपको बोला माइनस वाली लास्ट से स्टार्ट होगी। लास्ट का मतलब जैसे इसको समझ लेते हैं थोड़ा सा, थर्टी फिफ्टी और सेवेंटी, तो माइनस पोजीशन लास्ट से होगी, मगर जो आपकी माइनस वन इंडेक्सिंग है वो इस जगह आएगी, ठीक है, इस पोजीशन पे। इधर बढ़ना है तो कौन सी इंडेक्सिंग आएगी, माइनस टू। तो इस तरीके से आएगा थर्टी फिफ्टी फिर हंड्रेड फिर नाइन्टी, आप देख सकते हो हंड्रेड फिर नाइन्टी, ठीक है। माइनस लेना राइट से है बट राइट में भी एक पोजीशन छोड़ के, ठीक है। तो बस ये याद रखना है आपको। तो हम इस तरीके से माइनस वाली पोजीशन पे इंसर्ट कर सकते हैं। अभी हम आगे का देखते हैं क्या टॉपिक है। माइनस वाला हमने इंसर्ट कर लिया, negative position. अब हम यूज़ करना चाहते हैं एडिशन ऑपरेटर। List में एडिशन ऑपरेटर्स किस तरीके से वर्क करता है उसको आप थोड़ा सा समझ लेते हैं।
जैसे मान के चलो एक list है, उसके अंदर वैल्यूज़ हैं वन टू थ्री, कुछ भी वैल्यूज़ ले ली। फिर एक दूसरी list है जिसमें वैल्यूज़ हैं सपोज फोर फाइव सिक्स। उसके बाद हमने लिखा तीसरा variable C A plus B. तो आपको याद रखना है अब क्या होगा सी में, आप लोग गैस कर सकते हो। हमने दोनों वैल्यूज़ को ले लिया है तो ये सारी वैल्यू एक साथ आ जाएंगी, ठीक है। मतलब क्या हो जाएगा, कॉन्कैटिनेशन। कॉन्कैटिनेशन का मतलब वन टू थ्री भी उसी में आ जाएगी और फोर फाइव सिक्स भी, जैसा कि आप देख पा रहे हो। तो पहली list थी जिसमें वन टू थ्री था, फिर हमने एडिशन कर दिया फोर फाइव सिक्स, तो जो थर्ड list है मतलब सी, उसमें दोनों वैल्यूज कॉन्कैटिनेट हो चुकी हैं, ठीक है। अब ज़रा हम नेक्स्ट देख सकते हैं, ऐड करनी है सिंगल वैल्यू list में, ठीक है, बट स्टोर कर रहे हैं सेकंड list. तो किस तरीके से कर सकते हैं, इस चीज़ को थोड़ा सा समझ लेते हैं। आप क्या कर सकते हो, आपके सामने एक list है ए, मैं इसको डिलीट नहीं कर रही। अगर मैं सोचूं मैं ऐसे लिख दूं कि उसमें मुझे कुछ ऐड करना है, तो मैंने list में ही मॉडिफिकेशन कर दिया ए प्लस फोर और प्रिंट करा दिया ए। तो मैं आपको बता देती हूँ ये एक एरर है, आप देख सकते हो एरर आ गया, ठीक है। तो ये रॉन्ग वे है, आपको ये समझना पड़ेगा, इस तरीके से हम कभी भी ऐड नहीं कर सकते, तो ये रॉन्ग वे है। तो हम क्या करेंगे, एक list ली, अब मुझे उसमें कुछ ऐड करना है, तो मैंने क्या किया, ए प्लस डायरेक्ट नहीं लिखना, स्क्वायर ब्रैकेट में लिखना है ऐसे, और प्रिंट कराना है। अब मैं प्रिंट करा दूं बी, अब देखोगे उसमें ए की वैल्यूज थी वो भी आ गई और जो बी में थी वो भी आ गई। तो आप देख सकते हो इस तरीके से हम ऐड ऑन कर सकते हैं list में। और भी चीज़ें कर सकते हैं हम, इसमें कंपाउंड ऑपरेटर्स भी यूज़ कर सकते हैं, उसको भी देख लेते हैं। जैसे हमने प्रिंट किया ए, उसके बाद b equals to A plus ten, ये तो आपने अभी भी किया था, फिर बी प्रिंट करा देंगे। अब हम क्या चाहते हैं, ए प्रिंट कराना, ए तो वही है, अब ए में भी मैं ऐड करना चाहती हूँ तो मैं यहाँ यूज़ कर रही हूँ compound, A plus equal ten, तो ए में ऐड ऑन हो जाएगा, प्रिंट ए, देख सकते हो ए में भी ऐड ऑन हो जाएगा, बी में तो हो ही गया, ए में भी हो गया। तो हम इस तरीके से list में ऐड ऑन कर सकते हैं। अब आगे बढ़ते हैं, रिपीट करना, repetition of element using multiply operator, वो किस तरीके से वर्क करता है वो आप देख सकते हो। जैसे हमने एक list ली, ठीक है, अब हमने क्या करना है, प्रिंट कर दिया डी list को मल्टीप्लाई टू ये और सेव कर दिया, तो आप देखोगे टू टाइम्स रिपीट होगा, टेन ट्वेंटी ट्वेंटी ट्वेंटी, ठीक है। तो इसे बोलते हैं रिपीटेशन ऑपरेटर्स। अगर हम टू की जगह इसमें थ्री कर दें तो ये थ्री टाइम्स रिपीट हो जाएगा। आप देख सकते हो ten twenty ten twenty ten twenty. तो इस तरीके से हम रिपीटेशन कर सकते हैं। अब आप देखो रिपीटेशन तो हमने कर दिया, लेकिन अगर मैं वापस से डी प्रिंट करूं तो डी में कोई चेंज नहीं होगा, देख सकते हो डी तो एज it is ten twenty ही रहा, ठीक है। अब डी में आपको चेंज करना है तो कैसे करोगे, तो हम डी मल्टीप्लाई इक्वल थ्री यानी कि कंपाउंड ऑपरेटर यूज़ करेंगे, अगेन फिर प्रिंट करेंगे डी को, तो आप देख सकते हो अब पहले मल्टीप्लाई करके प्रिंट कराया, फिर प्लेन डी कराया, उसके बाद लास्ट वाले में मैंने क्या किया, डी में ही कंपाउंड ऑपरेटर अप्लाई किया, देन डी को प्रिंट कराया, तो उसमें भी चेंज हुआ। तो हमें इस तरीके से करना है। तो ये बेसिकली list का पार्ट टू था, तो हमने list के दो पार्ट कवर कर लिए। अब हम कुछ ऑपरेशंस हैं जो हम बाकी के पार्ट थ्री में कवर करेंगे।